सदस्यता गंवाने के बाद राहुल गांधी आज पहली बार मीडिया कैमरे के सामने आए। चौबीस घंटे के बाद बीजेपी पर जमकर गरजे। राहुल गांधी की ओर से कहा गया है कि हमेशा के लिए जेल भेजकर चुप नहीं करा सकते हैं मुझे, मैं अदानी पर सरकार से लगातार सवाल पूछता ही रहूंगा। राहुल गांधी के आरोपों के तुरंत बाद दोपहर दो बजे बाकायदा बीजेपी की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। राहुल के आक्रमण के बाद बीजेपी की प्रतिक्रिया सामने आई, जिसमें एक तरफ रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि नाखून कटाकर खुद को शहीद दिखाना चाहते हैं राहुल गांधी, हर बात पर झूठ बोलते हैं। तो वहीं केंद्रीय मंत्री मेघवाल की ओर से कहा गया है कि सजा तो कोर्ट ने दी है, राहुल से अपमान का बदला लेगा ओबीसी समाज। अब ओबीसी समाज के अपमान का मुद्दा उठाकर यहां पर भारतीय जनता पार्टी लगातार आक्रमण कर रही है congress पार्टी के ऊपर, राहुल गांधी के ऊपर। और इसी साल कई राज्यों में होने हैं विधानसभा के चुनाव। ओबीसी समुदाय वहां पर भारी तादाद में है और दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में भी इस मुद्दे को लगातार बीजेपी उठाती रहेगी। आज यही बातें कहते हुए रविशंकर प्रसाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में नजर आए। दोनों ही तरफ से आरोप प्रत्यारोप का दौर चला। आज पूरे मामले में दिन भर किस तरह का घटनाक्रम रहा, कैसे दावे किए गए, क्या क्रिया और प्रतिक्रिया रही, उसको बताती हुई ये रिपोर्ट देखिए, उसके बाद करेंगे चर्चा की शुरुआत।
मैं पिछले भारत जोड़ो यात्रा में, आप मेरी कोई भी स्पीच देख लीजिए, मैं वहां कह रहा हूं सब समाज एक हैं, सबको एक साथ चलना चाहिए, भाईचारा होना चाहिए, नफरत नहीं होनी चाहिए, हिंसा नहीं होनी चाहिए। तो मेरी पोजीशन बिल्कुल क्लियर है। ये ओबीसी का मामला नहीं है, ये नरेंद्र मोदी जी और अदानी जी के रिश्ते का मामला है। बीस हजार करोड़ रुपए जो अदानी जी को पता नहीं कहां से मिले, उसके बारे में मैं सवाल पूछ रहा हूं और उसका जवाब चाहिए।
और उन्होंने क्या कहा था? ये सारे मोदी चोर क्यों होते हैं? मोदी बिहार, पूर्वी भारत, पश्चिम भारत में पिछड़े और अति पिछड़े समाज से आते हैं सबसे बड़ी संख्या में। तो श्रीमान राहुल गांधी ने पिछड़े समाज का अपमान किया था पब्लिक मीटिंग में। आलोचना करने का अधिकार है, गाली देने का अधिकार नहीं है। और राहुल गांधी ने गाली दी थी, बेइज्जत किया था, बेबुनियाद बातें की थी। तो राहुल गांधी जी, अगर आपको गाली देने का अधिकार है, एब्यूज करने का अधिकार है, तो जो पीड़ित होते हैं उनको कोर्ट में जाने का अधिकार है।
सवाल पूछना मैं बंद नहीं करूंगा। नरेंद्र मोदी जी का अदानी के साथ क्या रिश्ता है और बीस हजार करोड़ रुपए किसके हैं, मैं पूछता जाऊंगा। मुझे कोई डर नहीं लगता इन लोगों से। और अगर ये सोचें कि मुझे डिस्क्वालीफाई करके, धमका के, जेल में डाल के मुझे बंद कर सकते, नहीं, मेरी वो हिस्ट्री नहीं है।
मैं हिंदुस्तान के लोकतंत्र के लिए लड़ रहा हूं और मैं हिंदुस्तान के लोकतंत्र के लिए लड़ता रहूंगा, किसी चीज से नहीं डरता हूं, यह सच्चाई है।
तो राहुल गांधी की पार्टी की तरफ से उनको कोर्ट से स्टे दिलाने की कोशिश क्यों नहीं हुई? भाजपा यह कोशिश करना चाहती है। क्या नाखून कटाकर शहीद होने की कोशिश कर रहे हैं? हमारा स्पष्ट आरोप है, जानबूझकर यह नहीं किया गया ताकि कर्नाटक के चुनाव में राहुल गांधी के प्रकरण को भुनाया जाए। और ऐसा संकेत उनकी बहन के साथ साथ बाकी लोगों ने भी कहा है। यह बात हम स्पष्ट कहना चाहते हैं। इसलिए जो पूरा प्रकरण है आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस, ये सब कुछ एक सोची समझी रणनीति है कि राहुल गांधी को एक बलिदानी बताओ और कर्नाटका में इसका लाभ लो। या फिर तीसरी बात है, क्या congress के अंदर कुछ अंदरूनी पॉलिटिक्स चल रही है? राहुल को congress से हटाओ और congress बचाओ, इसका जवाब तो congress को देना पड़ेगा।